नमस्कार दोस्तों, Alpha Officers Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। हम अपने जो सत्र में बात कर रहे थे quickrevision सीरीज में, उसमें हम आज बात करेंगे धारा 21 से 30। ठीक है, ये दूसरा अध्याय चल रहा है जिसमें धारा 3 से लेकर के और 50 तक है। तो हम आज हमने 20 तक पहले दो वीडियोस में कंप्लीट कर लिए और अब आज हम 21 से 30 तक देखते हैं। तो शुरू करते हैं। धारा 21, धारा 21 में क्या दिया हुआ है? नगरपालिका सदस्य होने के लिए। अब नगरपालिका सदस्य होने के लिए जो एलिजिबिलिटी है वो क्या होगी कि नगरपालिका में कोई सदस्य कौन बन सकता है? तो एक तो उसी वार्ड का वोटर होना चाहिए, ठीक है, और उसके अलावा मिनिमम उम्र जो उसकी है वो 21 वर्ष होनी चाहिए और घर में शौचालय होना चाहिए। ये तीन इसमें कंडीशंस दी हुई है एलिजिबल नगरपालिका सदस्य के एलिजिबिलिटी के लिए, ठीक है। और जो आरक्षित सीट होगी उस पे आरक्षित व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है, ठीक है, कि कोई एससी की सीट है तो उस पे एसटी या फिर कोई जनरल चुनाव नहीं लड़ सकता, ठीक है। तो ये धारा 21 नगरपालिका सदस्य होने की एलिजिबिलिटी। फिर धारा 21 का है, धारा 21 का क्या है? विशेष योग्यता। अब इसमें कुछ निर्वाचन क्षेत्र ऐसे होंगे जहां पर कुछ विशेष योग्यता रखी जाएगी। अब विशेष योग्यता कौन सी होगी? 21 वर्ष से 35 वर्ष की आयु वाला व्यक्ति होगा वही चुनाव लड़ सकता है, ठीक है। तो अब अपन ने अपन पहले बात की थी कि एससी, एसटी, ओबीसी और वुमेन के लिए कुछ रिजर्वेशंस है, ठीक है। तो ये जो रिजर्व सीट्स है ना, ये रिजर्व सीट्स में मैक्सिमम 2 सीट रिजर्व होंगी, विशेष सीटें होंगी, ठीक है ना। और अगर सीट 3 या 3 से ज्यादा है, है ना, 3 या 3 से ज्यादा है तो, तो मैक्सिमम 2 सीट रिजर्व होंगी, और 3 या 3 से कम है तो मैक्सिमम एक विशेष सीट होगी, ठीक है ना। तो ये जो रिजर्व सीटें हैं इसमें मैक्सिमम 2 विशेष सीटें होंगी, और अगर 3 या 3 से कम है सीट्स जो रिजर्व्ड हैं वो अगर 3 से कम हुई तो एक मैक्सिमम है ना, एक ही विशेष सीट होगी। और अनरिजर्व कैटेगरी में क्या सीन है कि इसमें जो 5 अगर कम से कम है ना, 5 से कम है तो एक विशेष सीट होगी, ठीक है। मान लो 5 अनरिजर्व सीट्स हैं तो एक विशेष सीट होगी, और अगर 5 से अधिक है तो हर 5 सीट्स के लिए एक सीट है ना रिजर्व होगी, मतलब विशेष सीट होगी, ठीक है। तो जैसे मान लो 10 सीट है अनरिजर्व कैटेगरी की तो 2 विशेष सीट हो जाएगी, 15 है तो 3 हो जाएंगी, 20 है तो 4 हो जाएंगी, 25 है तो 5 हो जाएंगी, पर मैक्सिमम 5 ही हो सकती है, ठीक है ना। अधिकतम ऐसी 5 सीटें ही हो सकती है, ठीक है। तो धारा 21 क में क्या है? निर्वाचन के लिए विशेष योग्यता। एक बार फिर से देख ले, एससी एसटी वुमेन के लिए जो रिजर्व सीट्स हैं उसमें मैक्सिमम 2 विशेष सीटें हो सकती है, ठीक है, और 3 या 3 से अधिक ऐसी रिजर्व सीट्स हैं तो, तो 2 हो सकती हैं, और 3 या 3 से कम है तो 1 हो सकती है, ठीक है। फिर अनरिजर्व सीट्स हैं उसमें 5 से कम है तो, तो एक विशेष सीट होगी, और 5 से अधिक है तो हर 5 सीटों के लिए एक विशेष सीट होगी, मतलब 5 पे 1, 10 पे 2, 15 पे 3 ऐसे, और मैक्सिमम ऐसी 5 सीट्स होंगी।
ठीक है, तो ये धारा 21 का है। फिर धारा 22 देखते हैं। धारा 22 में है कि एक से अधिक वार्ड से चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध है। ठीक है, अब एक आदमी एक ही, अब जैसे अपन लोकसभा में देखते हैं, लोकसभा इलेक्शन में तो एक से ज्यादा सीट पे लड़ लेते हैं चुनाव, पर जो ये इसमें है ना, इसमें वार्ड वाइज चुनाव होंगे, उसमें एक ही सीट पे चुनाव लड़ सकते हैं और एक से ज्यादा पे लड़ने पे क्या होगा, अगर एक स्थान को छोड़कर सभी स्थानों से ना आपको नामांकन की जो तारीख है, आखिरी तारीख दे रखी है, उसमें शाम को तीन बजे तक आप नाम वापस ले लो। एक जिस स्थान पे लड़ना चाहते हो उस स्थान पे तो लड़ लो, बाकी शाम को तीन बजे तक बाकी नाम वापस ले लो। ऐसा नहीं करोगे तो फिर क्या होगा कि ऐसा समझा जाएगा कि आपने सभी स्थानों से, मतलब आप अब चुनाव ही नहीं लड़ रहे हो, ठीक है, तो आपने सभी स्थानों से अपनी उम्मीदवारी वापस ले लिया। ठीक है, तो धारा 22 में क्या है, एक से अधिक वार्ड से चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध है। ठीक है, धारा 23 में क्या है, यानों, ध्वनि यंत्रों आदि के उपयोग पर निर्बंधन। अब यान मतलब कोई भी व्हीकल्स पे और कोई डीजे वगैरह और इन सब पे ये निर्बंधन लगा हुआ है। तो इसमें क्या है, जुर्माना कितना है, पांच हजार का। ये जुर्माना स्पेशली याद रखना, जुर्माने वाली कुछ धाराएं हैं। और छह वर्ष तक चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध होगा, ठीक है, या फिर ये दोनों, ठीक है ना। जुर्माना कितना है, पांच हजार का और छह वर्ष तक। इसमें कारावास का कोई नियम नहीं है, इसमें छह वर्ष तक चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगा सकते हैं और जुर्माना पांच हजार का लगा सकते हैं, या फिर दोनों कर सकते हैं। अब देखते हैं धारा 24 में। धारा 24 में क्या है, सदस्य के लिए निर्हरताएं। ठीक है, अब धारा 24 थोड़ी बड़ी है, एक बार इसको थोड़ा सा ध्यान से देखते हैं कि निर्हरताएं क्या क्या है, कौन सी सिचुएशन में ये एलिजिबल नहीं होगा सदस्य। ठीक है, एक तो छह माह या अधिक का कारावास हो, ठीक है ना, पहला है छह माह या अधिक का कारावास हो। अब मान लो कि छह माह का कारावास है, अब दिसंबर तक कारावास है, तो दिसंबर में छूट गया ना, तो दिसंबर से लेकर के और छह साल तक, छह साल तक है ना, चुनाव नहीं लड़ सकता। चुनाव, ये चुनाव है, चुनाव नहीं लड़ सकता। ठीक है, अब कोई ऐसा मामला विचाराधीन हो जिसमें पांच साल या अधिक कैद हो सकती है तो भी निर्हर हो जाएगा। मतलब कोई ऐसा मामला विचार में हो, मतलब कोर्ट में चल रहा हो जिसमें पांच साल की कैद हो सकती है, तो तो भी निर्हर समझा जाएगा। ठीक है, फिर तीसरा है नगरपालिका संपत्ति और निधि का गबन किया हो तो। फिर चौथा ये है खाद्य अपमिश्रण निवारण अधिनियम उन्नीस सौ चौवन, ठीक है, इसमें दोषी पाया गया हो तो। फिर आईपीसी 1973 की धारा 110 में इंडियन पेनल कोड जो है उसकी धारा 110 के तहत दोषी पाया गया हो। फिर सरकारी सेवा में दुर्व्यवहार के कारण हटाया गया हो तो। ये क्या निर्भरताएं हैं, इतनी 10-12 इसमें लिखी हुई है। एक बार आप रीड कर लेंगे और उसके बाद ऑप्शन आपको दिखेगा तो ये अपने आप ही याद आ जाएगा वहां पे। एक सातवां क्या है, विकृत चित्त हो या दिवालिया हो। विकृत चित्त मतलब मेंटली अनस्टेबल हो या फिर दिवालिया हो, ठीक है ना। और ये वापस मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये कोर्ट घोषित करेगी, आप अपने मन से नहीं बता सकते हो कि ये विकृत चित्त है या ये दिवालिया हो गया। फिर आठवें पे है लाभ के पद पर हो, कोई भी लाभ के पद पे हो, कोई गवर्नमेंट सर्विसेज में हो या फिर कोई भी लाभ के पद पर हो तो वो सदस्य के लिए चुनाव नहीं लड़ सकता। फिर नगर पालिका से एनओसी ना ली हो, फिर नगर पालिका से चुनाव लड़ने से पहले एक एनओसी लेनी पड़ती है ना, तो ये एनओसी क्या होती है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होता है। तो ये एनओसी नहीं ली हो तो भी निर्हर समझा जाएगा। और अगर कोई कानूनी रूप से अवैध व्यवसाय करता हो, कोई ऐसा काम करता हो, सट्टा वट्टा खेलता हो या फिर जिसमें पकड़ा गया हो या फिर कोई वो ऐसा काम हो जिसमें जिसको अवैध समझा जाता हो कानूनी रूप से, तो उस उसमें ये क्या है, निरहर समझा जाएगा। फिर धारा 35 से 41 के तहत भी निरहर, मतलब जो धारा 35 और 41 में कुछ निर्हरता है, ठीक है, वो अगर उसमें निरहर है तो इसमें भी वो निरहर समझा जाएगा। फिर 27 नवंबर उन्नीस सौ पचानवे के बाद, ठीक है ना, इसके बाद अगर दो से अधिक संतान है तो भी निरहर समझा जाएगा, ठीक है ना। तो ये बारह एक बार आप लोग देख लेना, सदस्य के लिए निर्हरताएं हैं, ये इंपॉर्टेंट धारा है, ठीक है ना। ऐसी कुछ कुछ धारा हैं जो इंपॉर्टेंट हैं जिनमें से क्वेश्चन एक बनता ही बनता है, तो ये वाली कुछ ऐसी धाराएं हैं तो इनको एक बार थोड़ा सा ध्यान से देख लेना। फिर आगे चलते हैं धारा 25 पे। धारा 25 में क्या है, मतदान का अधिकार। अब मतदान का अधिकार किसको अवेलेबल होगा, कि सभी लोग वोट दे सकते हैं क्या, कि हाँ तो सभी लोग वोट दे सकते हैं जिनका नाम निर्वाचन नामावली में है ना, वो सभी लोग वोट दे सकते हैं। तो उनमें से वोट दे कौन नहीं सकता, अब कौन नहीं दे सकता, धारा 14। अब धारा 14 याद करो, अपन ने धारा 14 में अयोग्यता पढ़ी थी, ठीक है ना, उसके तहत अगर अयोग्य है तो उसको मतदान का अधिकार नहीं है। एक से अधिक वार्ड में मत देता है तो भी फिर उसको अधिकार खत्म हो जाता है। वो एक ही वार्ड में एक से अधिक मत देता है तो भी उसका अधिकार खत्म हो जाता है। फिर जेल में है, मतलब पुलिस अभिरक्षा में है तो भी मत नहीं देगा। मतलब आप पहले तो जेल में चले जाओ, फिर वहां जाकर के आप बोलो कि भाई मत देना तो मेरा अधिकार है, तो ऐसा नहीं है। लेकिन अगर वो प्रिवेंटिव डिटेंशन में है ना, निवारक निरोध में है, तो वो वोट दे सकता है। निवारक निरोध मतलब कि किसी को है ना, मतलब किसी आ, कोई अपराध बाद में ना हो उसके लिए उसको प्रिवेंटिव डिटेंशन में, प्रिवेंटिव डिटेंशन में उसको अगर रख लें तो वो वोट दे सकता है, ठीक है ना। पर जेल में हो, पुलिस अभिरक्षा में हो तो वो वोट नहीं दे सकता है, ठीक है। तो धारा 25 में क्या था, मतदान का अधिकार। फिर धारा 26 में क्या है, मत देने की रीति। अब रीति क्या होगी मत देने की, या तो मत पत्र से देंगे, बैलेट पेपर से जो पहले होता था, अब ईवीएम चलती है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है तो इससे देंगे, ये दो ही रीति है। अब फिर इसमें क्या है कि एक चीज मेंशन है कि अगर कोई उम्मीदवार है ना को मत देते हैं एक से अधिक उम्मीदवार को, है ना, तो मत क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है ना, मत शून्य हो जाएगा। ये कोई मैं पुराना पेपर देख रहा था उसमें ये क्वेश्चन पूछा हुआ भी है कि मत शून्य हो जाएगा या फिर जिसको पहले दिया है उसको माना जाएगा, ठीक है। तो इसके हिसाब से एक से अधिक उम्मीदवार को मत देते हैं तो मत क्या है, शून्य हो जाएगा। फिर आकस्मिक धारा 27 में क्या है, आकस्मिक रिक्तियों की भर्ती, ठीक है। आकस्मिक रिक्ति की भर्ती कैसे की जाएगी, अब इसमें सिर्फ इतना लिखा हुआ है कि यथाशीघ्र की जाएगी। वैसे हम जानते हैं ऑलरेडी कि छह माह में है ना चुनाव कराना होता है, ठीक है ना, पर यथाशीघ्र इसमें लिखा हुआ है, इसमें कोई कहीं ऐसा लिखा हुआ नहीं है कि छह माह में की जाएगी। तो आकस्मिक रिक्ति मतलब सदस्यों की आकस्मिक जो रिक्ति है वो कैसे भरी जाएगी, यथाशीघ्र भरी जाएगी। और जो निर्वाचन होगा वो ये हम पहले भी देख चुके हैं कि ये शेष कार्यकाल के लिए होगा, मतलब वही साढ़े चार साल हो गए हैं, मतलब चार साल हो गए हैं मान लो, अब चार साल में वापस रिक्ति भरी है तो ये एक साल के लिए वो सदस्य रहेगा, वो पूरे पांच साल के लिए नहीं रहेगा। फिर नगर पालिका की अवधि है, अगर छह माह ही बची है तो चुनाव कराना जरूरी नहीं है, ये हम बार बार पढ़ चुके हैं, मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये हम बार बार पढ़ेंगे भी, और ये छह माह वाली चीज थोड़ा ध्यान भी रखना, ठीक है। इजी है पर इजी वाली चीज अगर गलत हो जाए तो वो फिर सही नहीं रहता एग्जाम के लिए।
फिर अब अपन देखते हैं धारा 28। धारा 28 में क्या है, निर्वाचन अपराध। निर्वाचन अपराध में क्या क्या है, एक तो जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 की धारा 125 से 136, ठीक है, जो आरपीए है, है ना, 1951। अब ये आरपीए 1951 क्या है, ये है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951। तो इसकी जो धारा 125 से 136 में वर्णित उपबंध है ना, उसके, उसमें जो उपबंध दिए हुए हैं वो निर्वाचन अपराध में आएंगे, ठीक है। निर्वाचन के समय शपथ पत्र एक्सेट्रा में अगर मिथ्या घोषणा कर दी जाती है, याद करो अपन ने मिथ्या घोषणा पढ़ी थी धारा 15 में, ठीक है, धारा 15 में मिथ्या घोषणा थी, उसमें जुर्माना था 2000 से 5000 तक का और 1 वर्ष का कारावास था। अब वो निर्वाचन अपराध माना जाएगा, ठीक है। तो इस केस में निर्वाचन अपराध अगर कोई करता है तो 6 माह का तो कारावास होगा और जुर्माना, इसमें जुर्माना मेंशन नहीं है कितना है, या फिर दोनों होंगे, ठीक है। धारा 29 में क्या है, भ्रष्ट आचरण। भ्रष्ट आचरण किसको समझा जाएगा, जो जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 की धारा 123 में दिया हुआ है, ठीक है ना। तो आरपीए 1951 की धारा 123 में जो दिया हुआ है वो भ्रष्ट आचरण है, ठीक है। अब पर लोक घोषणा पत्र जो है, मैनिफेस्टो जो है, उसको भ्रष्ट आचरण नहीं समझा जाएगा। क्या आप बोलोगे आप तो पहले बता रहे हो, इससे वोट मांग रहे हो, तो वो कोई भ्रष्ट आचरण नहीं है, ठीक है। अब धारा 30 में, धारा 30 में क्या दिया हुआ है कि निर्वाचन संबंधी जितने भी मामले हैं ना, उन, उनके मतलब है ना मामलों की सिविल कोर्ट की अधिकारिता से बाहर होना, मतलब वो सिविल कोर्ट की अधिकारिता में नहीं है। अब ये सिविल कोर्ट की अधिकारिता में नहीं है तो किसकी अधिकारिता में है, तो ये अपन है ना जो धारा 31 धारा 32 देखेंगे ना, उसमें इसके उपबंध है, तो वो अपन नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं। और, और ये जो धारा 28 है ना, निर्वाचन अपराध, इसमें जो आरपीए में 1951 में जो धारा 125 से 136 है, अब क्या हम क्या धारा 125 से 136 भी देखेंगे क्या? तो देखो अब यूपीएससी में, जैसे यूपीएससी में है ना आरपीए सिलेबस में है, तो सिलेबस में है तो भी 125 से 136 वो लोग भी धारा कोई देखने नहीं बैठते हैं, ठीक है। तो आपको बेसिक चीजें पता होनी चाहिए। अब 125 से 136 भी धारा याद करने चले गए तो, तो 1 लाख चीजें ना तो याद होंगी और ना वो कॉस्ट, उसका कोई कॉस्ट बेनिफिट अच्छा है। बाकी याद होती हो तो आप लोग देख लेना और याद कर लेना, ठीक है। तो अब धारा 30, अब एक बार इसको वापस हम लोग रिवाइज कर लेते हैं धारा 21 से, ठीक है। तो धारा 21 में क्या है, नगरपालिका सदस्य होने के लिए अर्हता, एलिजिबिलिटी क्या है। धारा 21 क में क्या है, निर्वाचन के लिए विशेष योग्यता, कुछ विशेष सीटें होंगी जहां पर 21 से 35 वर्ष आयु वाला होगा। फिर धारा 22 में क्या है, एक से अधिक वार्ड से चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध, ठीक है। धारा 23 में क्या है, यान ध्वनि यंत्रों आदि का उपयोग करने पर निर्बंधन। फिर धारा 24 में क्या है, सदस्य के लिए निर्हर्ताएं। धारा 25 में क्या है, मतदान का अधिकार। धारा 26 में क्या है, मत देने की रीति।
धारा सत्ताईस में क्या आकस्मिक रिक्तियों की भर्ती, ठीक है, कैसे की जाएगी, यथाशीघ्र की जाएगी। फिर धारा अट्ठाईस में क्या है, निर्वाचन अपराध। धारा उनतीस में क्या है, भ्रष्ट आचरण। धारा तीस में क्या है, निर्वाचन संबंधी मामलों का सिविल कोर्ट की, ठीक है, सिविल कोर्ट क्या हिंदी में शायद इसको दीवानी अदालत कहते हैं, तो सिविल कोर्ट की अधिकारिता से बाहर होना, ठीक है। तो हम लोग ये सीरीज कंटिन्यू करेंगे और अब थोड़ा सा वीडियोस की फ्रीक्वेंसी थोड़ी बढ़ जाएगी क्योंकि अब ज्यादा टाइम बचा नहीं है। तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं हम नेक्स्ट सीरीज में।